बर्न जो Thermal इंजरी होती है ड्राई हीट की वजह से, उसे हम बर्न बोलते हैं, ड्राई हीट की वजह से। बर्न के क्लासिफिकेशन की बात करें तो विल्सन ने इसे तीन ग्रुप में डिवाइड करा, एपिडर्मल, डर्मो एपिडर्मल और डीप बर्न। आगे बात करें डिप्टेराइन ने इसे सिक्स डिग्री में डिवाइड किया। पहला बोलते हैं कि डिग्री डैमेज कितना, पहला केवल रेडनेस हुई तो वन डिग्री, ब्लिस्टर बने तो टू डिग्री, सुपरफिशियल स्किन का डिस्ट्रक्शन हुआ मात्र तो थ्री डिग्री, होल डर्मिस का स्किन का इन्वॉल्वमेंट हुआ, डिस्ट्रक्शन हुआ तो फोर डिग्री, डीप फेसिया का भी इन्वॉल्वमेंट हुआ तो फाइव डिग्री, और पूरी चारिंग हो गई वेसल्स की, नर्व की, बोन की, सब कंप्लीट बर्निंग हो गई तो सिक्स डिग्री। आगे बात की जाए बर्न, बर्न का कितना सरफेस अफेक्ट होता है उसको कैलकुलेट करने के लिए बाइल्स rule of nine लगता है। ये केवल अडल्ट पे अप्लाई होता है। इसमें हेड का आगे पीछे दोनों को मिलाकर नाइन परसेंट, मतलब टोटल बॉडी सरफेस एरिया को हंड्रेड परसेंट माना गया है। इस प्रकार उन्होंने डिवाइड किया कि जैसे अपर लिम्ब होता है एक साइड का तो अपना राइट जो होता है दोनों मिला के नौ परसेंट, लेफ्ट साइड का भी दोनों मिला के नौ परसेंट, ट्रंक का आगे का नौ परसेंट, पीछे का नौ परसेंट, एब्डोमेन का आगे का नौ परसेंट, पीछे का नौ परसेंट, और जो अपनी जेनेटिलिया होती है पेरिनियम उसका एक परसेंट माना गया है। बाकी लोअर लिम्ब का नाइन परसेंट, फ्रंट में भी बैक में भी, लेफ्ट साइड का भी फ्रंट और बैक में, तो टोटल इस तरीके से हंड्रेड परसेंट आ जाता है। ये टोटल जो बॉडी सरफेस होता है, यदि किसी पर्सन का वन थर्ड बॉडी अगर जल चुकी है या इससे जल चुकी, इससे ज़्यादा जल चुकी है तो वो नियरली ऑलवेज फेटल होती है। आगे बात की जाए जो बर्न का ये रूल है केवल अडल्ट पे अप्लाई होता है, चिल्ड्रन पे अप्लाई नहीं होता है, क्योंकि उनका बॉडी का जो हेड जो होता है उनका बड़ा होता है और उनके लेग छोटे होते हैं, इसलिए ये अप्लाई नहीं होता है। यदि अगर अपन चिल्ड्रन की बात करें तो उनके लिए अलग मेथड यूज़ की जाती है, Lund's and Broders method use की जाती है। इसमें यदि कोई चिल्ड्रन बिलो वन ईयर है, मतलब वो इन्फेंट है, तो उसमें हमें वो ही rule of nine में हेड की जगह एट्टीन परसेंट लिखना होता है और लेग की जगह हमें थर्टीन पॉइंट फाइव परसेंट लिखना होता है। आगे बात की जाए चिल्ड्रन यदि वन परसेंट वन ईयर से बड़ा है तो उसमें हेड को वन परसेंट रिड्यूस कर देना है परसेंट को अडल्ट वैल्यू तक जब जब तक रीच हो जाती है तब, और जबकि जो लेग होता है उसमें हमें पॉइंट फाइव परसेंट एड करना होता है। ये चिल्ड्रन के लिए अप्लाई होता है ये मेथड। आगे बात की जाए रूल ऑफ पाम जो होता है उसमें एक पाम को हम एक पाम को पेशेंट के पाम को वन परसेंट मानते हैं, और ये तब अप्लाई होता है जब बहुत छोटा बर्न हो, लेस देन फिफ्टीन परसेंट, या फिर बहुत बड़ा बर्न हो तो अनबर्न स्किन को हम कैलकुलेट करने के लिए रूल ऑफ पाम यूज करते हैं। आगे बात की जाए ये तब यूज करते हैं जब पेची फॉर्म का बर्न हो, जो अपन ने अभी बात करी। आगे बात की जाए कि जो फीमेल होती है वो बर्न के प्रति मोर ससेप्टेबल होती है, और चिल्ड्रन जो बिले बिलो टू ईयर के होते हैं या फिर मोर देन सिक्सटी ईयर के होते हैं वो मोर ससेप्टेबल होते हैं बर्न के लिए। आगे बात की जाए कॉज ऑफ डेथ क्या है बर्न में, अगर कोई बात करें इमीडिएट कॉज क्या हो सकती है बर्न में डेथ की, तो अपन बोलेंगे प्राइमरी या न्यूरोजेनिक शॉक है। इमीडिएट कॉज में यदि तुरंत उसकी डेथ हो गई तो कारण क्या होंगे, प्राइमरी और न्यूरोजेनिक शॉक होगा ड्यू टू पेन और फाइट, भय की वजह से, डर की वजह से। सेकंड एस्फेक्सिया, क्योंकि सफोकेशन हो जाता है कार्बन मोनोऑक्साइड की वजह से, सी ओ टू और साइनाइड की वजह से।
एक्सीडेंटल या इंजरी का केस हो सकता है, इमीडिएट डेथ का कारण, या वेगल इनहिबिशन ऑफ हार्ट हो सकता है। डिलेट, डिलेड कारण क्या हो सकता है, तो अपन बोलेंगे सेकेंडरी हाइपोवोलेमिक शॉक, मतलब फ्लूइड की कमी हो गई है, सेकंड रीनल फेलियर हो चुका है, टॉक्सीमिया हो चुकी है, इन्फ्लामेटरी कॉम्प्लिकेशन की वजह से डेथ हो गई। रिमोट कॉम्प्लिकेशन क्या होती है, तो बाद में क्यों डेथ हुई, क्योंकि इन्फेक्शन हो गया, कर्लिंग अल्सर हो गया या फिर जॉन्डिस हो गया। आगे अगर अपन बात करें पोस्टमार्टम फाइंडिंग क्या रहेगी, स्पेसिफिक फाइंडिंग जो केवल एंटीमोर्टम बर्न को दर्शाती है, और जबकि नॉन स्पेसिफिक फाइंडिंग एंटीमोर्टम और पोस्टमार्टम दोनों में हो सकती है। जैसे कि यदि कोई पेशेंट पर्सन जिंदा था और उ-, उसके बर्न में डेथ हुई तो उसके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में सूट पार्टिकल मिलेंगे, कार्बन पार्टिकल मिलेंगे, साथ ही साथ चूंकि उसके ब्लड में कार्बन मोनोऑक्साइड गई है तो कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन मिलेगा ब्लड में, रेडनेस, लाइन ऑफ रेडनेस मिलेगी उसमें क्योंकि इन्फ्लामेशन हुआ है, और जो बेसाइकल जो ब्लिस्टर बनेंगे उनमें एल्बुमिन और क्लोराइड बढ़ा हुआ मिलेगा, इन्फेक्शन मिलेगा, इन्फेक्शन मिलेगा और साथ ही साथ कर्लिंग अल्सर मिलेंगे। ये सब फाइंडिंग स्पेसिफिक एंटीमोर्टम बर्न की, जबकि नॉन स्पेसिफिक क्या है, पजलिस्टिक एटीट्यूड, ये राइगर मोर्टिस जैसा लगता है पर राइगर मोर्टिस नहीं है। इसमें प्रोटीन के कोआगुलेशन की वजह से बॉक्सर जैसा एटीट्यूड आ जाता है, हीट स्टेमिंग भी इसे कहा जाता है। आगे बात की जाए हीट रप्चर, ये जो हीट रप्चर होती है ये हीट रप्चर स्किन स्प्लिट हो जाती है, अ, बर्न की वजह से। आगे बात की जाए हीट हेमेटोमा, जो, अ, हमारे ब्रेन में जो साइनस होते हैं, वीनस साइनस, उसमें हीट की वजह से ब-, जो ब्लड होता है वो उबलने लगता है, मतलब कि उसमें बॉइलिंग हो जाती है, उसकी वजह से जो ब्लड वेसल से ब्लड बाहर आ जाता है वीनस साइनस में। तो ये ऐसा लगता है कि एक्स्ट्रा ड्यूरल हेमोरेज जैसा है, ये भी एक्स्ट्रा ड्यूरल में होता है पर जनरली वो बर्न की वजह से हुआ है, एक्स्ट्रा ड्यूरल हेमोरेज नहीं है। आगे बात की जाए हीट फ्रैक्चर, जो मसल जो होती है वे हीट की वजह से स्टिफ हो जाती है तो बोन में फ्रैक्चर हो जाता है और स्कल में भी फ्रैक्चर मिलता है, जैसे कि स्टिलेट टाइप का फ्रैक्चर मिलता है। ये नॉन स्पेसिफिक फाइंडिंग है। अब हम देख लेते हैं कि क्या बर्न में एंटीमोर्टम और पोस्टमार्टम वेसाइकल में डिफरेंस। बर्न में वेसाइकल बनते हैं, एंटीमोर्टम में हम अगर उसमें देखेंगे कंटेंट उसमें सीरस फ्लूइड होता है जैसे एल्बुमिन और क्लोराइड, जबकि पोस्टमार्टम बर्न में बस गैस होती है। आगे बात की जाए एंटीमोर्टम वेसाइकल है तो वहाँ इन्फ्लामेशन प्रेजेंट होगा, रेडनेस प्रेजेंट होगी, एरिथमा प्रेजेंट होगा, जबकि पोस्टमार्टम में ड्राई होगा, वह बेस हार्ड होगा, येलो होगा। तो यह हमने कंप्लीट करा burn injury, burn. Thank you.